नमस्कार, मैं संजय शर्मा, इस चैनल में डाले गए वीडियो में आपका ज्ञान सारथी MrigVats Learning में आपका पुनः हार्दिक स्वागत करता हूँ। प्रोग्रामिंग से साक्षात्कार की वीडियो श्रृंखला की पिछली कड़ी में आपने प्रवाह संचित्र या फ्लो चार्ट के घटकों के बारे में जाना तथा कुछ साधारण प्रवाह संचित्रों का निर्माण किया। निर्णय प्रवाह संचित्र के महत्वपूर्ण घटकों में से एक है। इस वीडियो में आप प्रवाह संचित्र में निर्णय प्रवाह नियंत्रण के बारे में जानेंगे। प्रवाह संचित्र में एक दूसरे पर आश्रित अनेक निर्णयों की श्रृंखला का प्रयोग करना सीखेंगे। प्रवाह संचित्र में पुनरावृत्ति को चित्रित करना सीखेंगे तथा निर्णय तथा पुनरावृत्ति युक्त प्रवाह संचित्रों का निर्माण करना सीखेंगे। आप अपनी दिनचर्या में लगभग प्रत्येक अवस्था में निर्णय लेते हैं। जाने अनजाने आप अपने विभिन्न कार्यों को संपन्न करने के लिए कुछ न कुछ निर्णय अवश्य लेते हैं। आप अपने जीवन काल में कुछ तुच्छ विषयों जैसे क्या मैं भोजन पकाऊं से लेकर आवश्यक विषयों जैसे क्या हम परिणय सूत्र में बन जाएँ तथा अति गंभीर विषयों जैसे क्या हम चंद्रमा को अपने अधिकार में ले लें पर निर्णय लेते हैं। <laughs> यदि आप व्यंग को छोड़ यथार्थ के विषय में सोचेंगे तो अनुभव करेंगे कि आप वास्तव में अपने जीवन काल में कई अति सूक्ष्म विषयों से लेकर अति गंभीर विषयों पर निर्णय लेते हैं। जैसा कि आपने विगत वीडियो में देखा, प्रवाह संचित्र में विषम कोण चतुर्भुज या Rhombus एक निर्णय या डिसीजन का प्रतिनिधित्व करता है। साधारणतः निर्णय में ऐसे प्रश्न सम्मिलित किए जाते हैं जिनका उत्तर स्पष्ट रूप से हाँ अथवा नहीं में होता है। निर्णय में सम्मिलित प्रश्न का उत्तर ही निर्धारित करता है कि कार्य का प्रवाह दोनों में से कौन सी दिशा लेगा। निर्णय या डिसीजन के कुछ उदाहरणों में सम्मिलित हैं, क्या भोजन पक चुका है, क्या यह गंतव्य स्थल है, क्या आयु 15 से कम है, क्या औसत अंक 60 से अधिक है तथा क्या प्रयोगकर्ता ने लॉगिन किया है। क्या आपने अनुभव किया कि इन सभी निर्णयों में सम्मिलित प्रश्नों के उत्तर स्पष्ट रूप से हाँ अथवा नहीं है? यदि आप भोजन पकाने की वृद्धि के प्रवाह संचित्र का स्मरण करेंगे तो पाएंगे कि इससे पहले कि आप भोजन पकाना प्रारंभ करें, आप यह निर्णय लेना चाहेंगे कि कोई क्षुधा पीड़ित है या नहीं। यदि नहीं तो आप कार्य का यहीं पर अवसान कर देंगे, परंतु यदि हाँ तो आप आवश्यक सामग्री एकत्रित करेंगे। इसके बाद आप निर्णय लेंगे कि कोई सामग्री अनुपलब्ध तो नहीं है। यदि हाँ तो आप उस सामग्री का क्रय करेंगे। तदुपरांत आप भोजन पकाने की अन्य क्रियाओं को संपन्न करेंगे। अन्यथा यदि आवश्यक सामग्री उपलब्ध है तब आप भोजन पकाने की अन्य क्रियाओं को संपन्न करेंगे।
इसी तरह छात्र पंजीकरण के प्रोग्राम में इससे पहले कि प्रयोगकर्ता प्रोग्राम का प्रयोग प्रारंभ करे, आप यह जानना चाहेंगे कि उसने लॉगिन किया है अथवा नहीं। यदि हाँ, तब छात्र विवरण स्वीकार करें, अन्यथा प्रयोगकर्ता का लॉगिन परिचय स्वीकार करें। इसके अतिरिक्त छात्र विवरण प्रदर्शित करने के उपरांत आपको निर्णय करना है कि क्या यह विवरण संचित करना है या नहीं। यदि हाँ, तब आप विवरण डाटाबेस में संचित करेंगे, अन्यथा इस कार्य का यहीं अवसान करेंगे। विवरण स्वीकार करें उप प्रक्रिया में वह सभी क्रियाएं सम्मिलित हैं जो छात्र अथवा कर्मचारी के विवरण स्वीकार करने के लिए आवश्यक हैं। यह आवश्यक नहीं है कि प्रवाह संचित्र में एक क्रिया के बाद अथवा पहले एक ही निर्णय हो। आप किसी भी क्रिया से पहले अथवा बाद में एक दूसरे पर आश्रित अनेक निर्णयों की श्रृंखला का प्रयोग कर सकते हैं। एक निर्णय के परिणाम के आधार पर आप एक अन्य निर्णय ले सकते हैं जो कि किसी अन्य निर्णय का आधार हो सकता है। उदाहरण के लिए, जब आप वाहन चलाने का विचार करते हैं तब सर्वप्रथम आवश्यक है कि आप एक गंतव्य निर्धारित करें। तत्पश्चात वाहन चलाने की क्रियाएं प्रारंभ करने से पहले आप यह निर्धारित करते हैं कि क्या यह निर्णायक गंतव्य है। यदि इसका उत्तर नहीं है तो आप यहीं पर कार्य का अवसान करेंगे। परंतु यदि उत्तर हाँ है तब आप यह निर्णय लेंगे कि क्या आपकी वाहन चलाने की इच्छा है। यदि आपका उत्तर नहीं है तब आप यह जांच करेंगे कि क्या परिवहन व्यवस्था उपलब्ध है। यदि इसका उत्तर भी नहीं है तब आप यहीं पर कार्य का अवसान कर देंगे। परंतु यदि उत्तर हाँ है तब आप पुनः जांच करेंगे कि क्या अग्रिम आरक्षण उपलब्ध है। यदि हाँ तो आप यात्रा पत्र सुरक्षित करेंगे, परिवहन स्थल पहुंचेंगे, वाहन में प्रवेश करेंगे, सुनिश्चित करेंगे कि आपके पास यात्रा पत्र है, निर्धारित स्थान ग्रहण करेंगे तथा गंतव्य स्थल पर पहुंचेंगे। यदि किसी कारणवश आपके पास यात्रा पत्र नहीं है तो आप यात्रा पत्र क्रय करेंगे, निर्धारित स्थान ग्रहण करेंगे तथा गंतव्य स्थल पर पहुंचेंगे। परंतु यदि अग्रिम आरक्षण उपलब्ध नहीं है तब आप परिवहन स्थल पर पहुंचेंगे, वाहन में प्रवेश करेंगे। चूंकि आपके पास यात्रा पत्र नहीं है, आप यात्रा पत्र क्रय करेंगे, निर्धारित स्थान ग्रहण करेंगे तथा गंतव्य स्थल पर पहुंचेंगे। इसी तरह यदि आपकी वाहन चलाने की इच्छा है तब आप वाहन चलाने की अन्य क्रियाओं को संपन्न करेंगे। ध्यान दें कि इस प्रवाह संचित्र में इससे पहले कि आप यात्रा पत्र सुरक्षित करें अथवा परिवहन स्थल पर पहुंचे, यहाँ एक दूसरे पर निर्भर चार निर्णयों की श्रृंखला विद्यमान है। जैसा कि आपने विगत वीडियो में भी देखा, उप प्रक्रियाओं में सम्मिलित क्रियाएं यहाँ दिखाई गई हैं। अब जब हम प्रोग्रामिंग की चर्चा करते हैं तो प्रोग्राम के विभिन्न स्तरों पर एक से अधिक निर्णयों का प्रयोग आपके प्रोग्राम की निर्णय क्षमता तथा तार्किक शक्ति को और अधिक सशक्त बनाता है। यह न केवल प्रोग्राम को सुरक्षित बनाता है, बल्कि यह प्रोग्राम को विश्वसनीय बनाता है तथा प्रोग्राम के उद्देश्य को सफलतापूर्वक पाने की ओर भी अग्रसर होता है।
यदा कदा कार्य संपन्न करने के लिए आपको कुछ क्रियाएँ एक से अधिक बार संपन्न करने की आवश्यकता होती है। प्रोग्रामिंग में इसे पुनरावृत्ति अथवा लूप या iteration कहते हैं। सामान्यतः पुनरावृत्ति एक निर्णय पर निर्भर करती है। जब तक निर्णय की परिस्थिति चाहे हाँ अथवा नहीं अनुकूल है, क्रियाओं की पुनरावृत्ति होती रहती है। उदाहरण के लिए, जब आप जन्म तिथि स्वीकार करते हैं, तब आप आयु की गणना करते हैं तथा यह जाँच करते हैं कि क्या आयु 15 से कम है। यदि हाँ तो आप अन्य विवरण स्वीकार करते हैं। परंतु यदि आयु 15 से कम नहीं है तो आप पुनः जन्मतिथि स्वीकार करेंगे। पुनरावृत्ति को दर्शाने के लिए आप तीर का प्रयोग करते हैं, जो कि प्रवाह संचित्र के उस घटक से प्रारंभ होता है, जहाँ आप परिस्थिति का आकलन करते हैं तथा उस घटक पर समाप्त होता है, जहाँ से आपको क्रिया अथवा क्रियाएँ पुनः संपन्न करनी है। इस उदाहरण में आप तब तक जन्मतिथि स्वीकार करते रहेंगे जब तक कि प्रयोगकर्ता उपयुक्त जन्मतिथि अंकित नहीं करता है। इसी तरह वाहन चलाते समय जब वाहन गतिमान होता है, आप यह जाँच करते हैं कि क्या वाहन उचित गति पर अग्रसर है। यदि नहीं तो आप पुनः गियर बदलते हैं। आप इन क्रियाओं को तब तक संपन्न करते हैं जब तक कि वाहन को उचित गति प्राप्त नहीं हो जाती है। उचित गति प्राप्त होने पर आप गंतव्य पर रुक जाते हैं। क्या आप यहाँ कुछ अभाव अनुभव कर रहे हैं? जी हाँ। इससे पहले कि आप रुकें, आप यह अवश्य जाँच करना चाहेंगे कि क्या यह गंतव्य स्थल है। यदि हाँ तो गंतव्य पर रुकें, अन्यथा आप पुनः वाहन की गति पर विचार करना चाहेंगे। इन निर्णयों के परिणाम के आधार पर ही आप वांछित क्रियाएँ संपन्न करेंगे। छात्र पंजीकरण प्रोग्राम में आप प्रयोगकर्ता के लॉगिन परिचय की जाँच करेंगे। यदि परिचय सही है तो आप अन्य क्रियाओं को संपन्न करेंगे, अन्यथा लॉगिन परिचय पुनः स्वीकार करेंगे। इसके अतिरिक्त छात्र विवरण प्रदर्शित करने के उपरांत आप जाँच करेंगे कि क्या यह विवरण सही है। यदि हाँ तो जाँच करें कि क्या विवरण संचित करना है। यदि विवरण सही नहीं है तो यह पुनः स्वीकार करें। आप इसी तरह प्रयोगकर्ता द्वारा अंकित किए जाने वाले प्रत्येक विवरण को स्वीकार करने के लिए उचित जाँच के मापदंड निर्धारित कर सकते हैं, जिससे कि किसी भी तरह का अवांछित विवरण स्वीकार न किया जाए। आइए अब हम अपने ज्ञान का परीक्षण करें। ऑनलाइन खरीदारी वेबसाइट के लिए एक प्रवाह संचित्र का निर्माण करें। इस वेबसाइट पर प्रयोगकर्ता के लिए विभिन्न वस्तुओं को प्रदर्शित करेंगे। तदुपरांत प्रयोगकर्ता अपनी क्रय सूची में चयनित वस्तु को सम्मिलित करेगा। प्रत्येक वस्तु को क्रय सूची में सम्मिलित करने के बाद आप यह जाँच करेंगे कि क्या यह वस्तु भंडार में उपलब्ध है। यदि हाँ तो आप वस्तु को क्रय सूची में सम्मिलित कर क्रय सूची प्रदर्शित करें। अन्यथा प्रयोगकर्ता को इस संदर्भ में एक संदेश प्रदर्शित करें तथा क्रय विभाग को सूचित करने के लिए एक उप प्रक्रिया प्रारंभ करें। तदुपरांत प्रयोगकर्ता से जांच करें कि क्या वह अन्य वस्तु क्रय करना चाहता है। यदि हाँ तो पुनः विभिन्न वस्तुओं को प्रदर्शित करें, अन्यथा भुगतान या चेकआउट की ओर अग्रसर हों। यदि प्रयोगकर्ता ने लॉगिन नहीं किया है तो उसे लॉगिन करने का निर्देश दें। प्रयोगकर्ता के लॉगिन परिचय की जांच करें। यदि परिचय सही है तो लेखा पत्र या बिल की अदायगी करें, लेन देन को डाटाबेस में संचित करें तथा कार्य का अवसान करें। यदि प्रयोगकर्ता का लॉगिन परिचय सही नहीं है तो प्रयोगकर्ता से जांचें कि क्या वह पुनः प्रयास करना चाहता है। यदि हाँ तो प्रयोगकर्ता को पुनः लॉगिन करने का अवसर दें, अन्यथा कार्य का अवसान करें। यदि प्रयोगकर्ता ने पहले से लॉगिन किया है तो लेखा पत्र या बिल की अदायगी करें, लेन देन को डाटाबेस में संचित करें तथा कार्य का अवसान करें। इस प्रश्न को स्वयं हल करने का प्रयास करें। मैं इस प्रश्न का हल अगले वीडियो के रूप में प्रस्तुत करूंगा। आप अपने प्रवाह संचित्र का मिलान उस वीडियो में प्रस्तुत प्रवाह संचित्र से कर सकते हैं। इस वीडियो में आपने प्रवाह संचित्र में निर्णय प्रवाह नियंत्रण के बारे में जाना, प्रवाह संचित्र में एक दूसरे पर आश्रित अनेक निर्णयों की श्रृंखला का प्रयोग करना सीखा, प्रवाह संचित्र में पुनरावृत्ति को चित्रित करना सीखा तथा निर्णय तथा पुनरावृत्ति युक्त प्रवाह संचित्रों का निर्माण करना सीखा। इस वीडियो में प्रस्तुत प्रश्न वाले हल के वीडियो के बाद वाले वीडियो में आप छद्म कूटों या सूडो कोड्स के बारे में सीखेंगे, जो कि प्रोग्रामिंग के विभिन्न सिद्धांतों को समझने का एक सशक्त माध्यम है। इस वीडियो को देखने के लिए आपका हार्दिक धन्यवाद। आशा है कि आपको यह वीडियो देखने में उतना ही आनंद प्राप्त हुआ जितना कि मुझे विशेषकर आपके लिए बनाने में प्राप्त हुआ। यदि ऐसा है तो वीडियो को पसंद करना ना भूलें तथा मेरे channel let's simplify computers with MrigVats learning को अवश्य सब्सक्राइब करें। नोटिफिकेशन या घंटी वाले प्रतिरूप को क्लिक करने से आपको मेरे नवीन वीडियो के बारे में अधिसूचना प्राप्त होती रहेगी। अगले वीडियो में आपसे पुनः भेंट होगी। तब तक के लिए अपने ज्ञान सारथी संजय शर्मा को आज्ञा दीजिए। नमस्कार।